आपका जो next chapter है वो आपके पास circle जो कि दस्वां chapter बनेगा अब circle की definition पड़ते हैं circle क्या कहता है the locus of a point which moves such that its distance from a fixed point remains same locus का मतलब है रस्ता किसी भी point का रस्ता which move जो कैसे गुमेगा such that इस प्रकार से गुमेगा कि इसकी distance होगी वो from a fixed a fixed point से आपके पास same range बरब रहने सी जैसे कि आपके पास यह कोई भी point moving point यह point इस हिसाब से गुमना चाहिए कि यह आपके पास है fix point तो यह point आपके पास जो लोक रस्ता बढ़न गया ुसको हम बोलेंगे circle यह fix point around tonight circle का centre भूल लाजाएगा और यह मुविंघ क्वाइंट से इस प्वाइंट की जो fcz distance डी इसको सरकल की radius भूल लेंए ठीक है ऐसे गूमता जाएगा। टीक है तो यह distance ये सारी के सारी distance किया हम चाहिएगा इक्वल होनी करेगी या ये line इस circle को एक point पर touch करेगी या ये line circle को दो point पर cross करेगी तो अगर ऐसी situation है तो हम लिख देंगे एक भी point को मने नहीं है और अगर आपके पास ये line इस circle को दो इसों में काटती है तो एक ये point C होगा एक D हो गया तो जो C D है वो इस circle का क्या बोला जाएगा C केंट बोला जाएगा उसके बाद अगर ये line इस circle को एक point पर touch कर रही है तो इस line को हम इस circle का tangent बोलेंगे अब ये line circle को touch कर रही है आपके पास है कौन से point पर touch कर रही है C point के उपर है, टच कर रही है, तो यह जो C point है, यह point हो फे contact बोला जाएगा, तो हमने यह आपर देखा, यह point C है, यह circle के उपर है, तो एक point से हमने एक tangent खीच दिया, अब यह point दूसरा है, तो यहां से दूसरा tangent खीच देंगे, यह point लिया, और tangent, एक point से हम एक tangent खीच सकते हैं तो इस circle के उपर कितने points हैं तो इस circle के उपर तो infinite many points हैं तो एक point पर एक tangent infinite point इसका मतलब infinite tangent हम खीच सकते हैं तो ये अब आपके पास जो first exercise है उसका basics है अब मैं question करवाता हूँ आपके तो question में क्या करता है आपके पास जो first exercise है 10 point है 1 exercise का तो उसके अंदर क्या करता है first question करता है how many tangents can a circle have किसी भी circle के उपर कितने tangent खीच सकते हैं अब हमने आपको बता है कि एक point से एक tangent खीचा जा सकता है तो इस circle के उपर कितने points हैं infinite point हैं तो infinite tangent खीच सकते हैं उसके बाद कहता है a tangent to a circle intersect in it तो tangent आपके पास ये कोई भी tangent circle को कितने point पर काटेगा एक point पर काटेगा उसके बाद कहता है a line intersecting a circle in it two points एक line आपके पास circle को दो point पर काटेगे उसको हम क्या बोलेंगे secant of the circle उसके बाद आपके पास a circle can have खलिस्तान parallel tangent to at most आपके पास ये काता है जैसे आपने ये एक tangent खीच दिया तो इसके parallel एक tangent और खीच जाएगा इसके opposite side में देखेगा diameter आपके पास ये मान लीजेगा ये diameter है तो diameter का इस ये point है तो इसका ये point यहाँ से हम एक tangent और खीच सकते हैं जो कि इस tangent के parallel लोग जैसे यहाँ पर आपने tangent खीच दिया तो यहाँ से diameter खीचेगे और इसके opposite में जहाँ पर मिलेगा वहाँ से tangent खीचेगा तो दो tangent हमेशा आपस में parallel होंगे यहाँ से अगर आपने tangent खीच दिया तो इसके parallel tangent भी यहाँ से इस point पर खीच जाएगा तो दो टेंजेंट हमेश्या क्या होंगे पैरलों में उसके बाद कहता है दा common point of a tangent to a circle and circle is called जो common point आपके पास है line और circle का common point है उस common क्या बोलते है point of a contact बोलते है यह दो question तीसरे question में देखी है क्या कहता है एक tangent pq at a point p of circle of radius 5 cm यह एक circle है यह इसका center है यह इसकी radius 5 तो यह आपके पास इस point क्या आता है tangent खीचती या pq radius आपके पास 5 है p से tangent pq खुच्चा है जहां पर p आपके पास point of contact है ओक क्यों length 12 दे रखी है तो p क्यों length या length tangent आपने निकाल लिए तो यह जो आपके पास है tangent और यह आपके पास क्या है radius तो radius हमेशे tangent के उपर perpendicular होती है यह therm मैं आपको बताऊंगा अब तक आप इतना इसमझे लिजेगा radius tangent के उपर perpendicular होती है यह angle है 90 degree का है 90 degree का है तो ओ p q triangle के अंधरम पायथागोर्स थोर्म लगाएंगे पायथागोर्स थोर्म लगाने से आपके पास x p value आ जाएगी जो पी की p q length है उसके बार next question कहाता है draw a circle and two lines parallel to a given line such that one is tangent other is a secant कहता है एक tangent रोनेची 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 कोई circle को पर यह आपके पास circle है यह line tangent है यह line आपके पास tangent है और इसके parallel यह line secant line होगी बस इतना ही आपने करके दिखाना है उसके बाद जो थोरम आपको बता रहा हूं थोरम क्या कहता है इसने थोरम के अंदर यह बता है the tangent at any point of a circle is perpendicular to the radius through the point of contact and it's a converse यह थोरम आपने यहां पर बताएगी है the tangent important theorem में भी ध्यान रखना आपके पास तो यह कहता है the tangent at any point of a circle कोई भी circle है यह और यह आपने ले लिया tangent कोई भी यह tangent कौन से point पर है हमने मान लिए point पर है और यह आपके पास इसका center है तो center से point of contact यह आपके पास क्या होगी radius हो जाएगी तो हमने क्या परूँ करके दिखाना है tangent at any point of a circle किसी point के उपर यह tangent किस गया is perpendicular to यह जो tangent है यह perpendicular होगा किसके radius through the point of contact जो radius तो यह भी है radius यह भी है लेकिन इस tangent का point of contact क्या है P तो O P इसके उपर perpendicular होगा ऐसा हमने परूँ करके दिखाना है तो यहाँ से construction में हम O क्योँ यह आपके पास क्योँ point ले लें तो देखिए गाई इस theorem का आपके पास proof तो statement क्या कहता है it tangent to a circle is perpendicular to the radius through the point of a contact यह जो आभी आपको theorem बताईए तो given के अंदर क्याता है एक circle C है आपके पास O उसका center R radius है A B आपके पास tangent है at P आपके पास circle point of contact है आपने proof करके दिखाना O P perpendicular to A में O P perpendicular to A B आपने proof करके दिखाना है तो construction के अंदर क्याता है इस A B line के उपर कोई भी point है क्यों ले लिया तो O क्यों को मिलाया और O क्यों इस circle को R point पर है खाटती है तो यह आपके पास construction है अब इसके पास देखिएगा अब यहां से आपके पास O P और O R क्या होगा भई बराबर होगा क्यों होगा क्योंकि O P और O R दोनों की दोनों radius है radius कैसे बताया था center से किसी भी point को अगर हम मिला लेते हैं इस circle के उपर तो वो हमेशा radius होगी तो यह भी radius है यह भी radius है यह भी radius है और यह भी radius है तो O P और O R क्या होगी आपके पास रेडियस हैं दोनों की दोनों बराबर हैं तो O R के अंदर अगर R क्यों और मिला देंगे तो आपके पास O क्यों हो जाएगा तो यहाँ पर आपके पास देखेगा O P और O R दोनों की दोनों क्या हैं equal है और O, P और O, Q में इसे कौन सी बड़ी होगी O, Q value बड़ी होगी क्योंकि O, Q आपके पास किसके equal होगा O, R पलस में R है क्यों के इकवल होगा तो ये इसके equal है O, Q इसके equal होगा तो O, Q greater than O, R हो जाएगा अब O, Q greater than O, R है तो O, Q जो होगा वो O, P से बड़ा हो जाएगा या यूँको O, P जो है वो O के उसे चोटा हो जाएगा अब यहां पर आपके पास यह है किसी point छे किसी line के उपर यह आपके पास कोई भी line है इस point से इस line के उपर यह distance निकालेंगा यह distance, यह distance, यह distance यह सारे distance ठीक है यह लाइन तो यह तो आपके और यह distance तो यह जो distance है O P है और यह distance हो जाए यह distance उनमें सबसे छोटी जो distance होती है वो हमेशा perpendicular distance होती है तो यह कोई भी point ले लिया O क्यों और O P में से O P हमेशा और कोई अगर आप लेकर चलते हैं यह length ले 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 तो O P जो length होगी वो सबसे छोटी length होगी तो सबसे छोटी length होती है वो हमेशा perpendicular होती है इसलिए O P perpendicular to A B आ जाए थोटी कलिए आपने इसको ऐसे लिखते है O P इस दा shortest distance आपके पास वह रिजल्ट है O P shortest distance है और shortest distance जो होती है वो हमेशा perpendicular distance होती है इसलिए O-P perpendicular to A-B हो गया इसके बाद इसका Converse है Converse में यहां पर आपने क्या बताया था भई यह आपने प्रूव करके दिखाना था ठीक है जहां पर आपके पास क्या बताया था P-A-B-A के Tangent तो O-P अगर A-B Tangent है तो यह perpendicular दिखाया था अब perpendicular अगर दे रखी है कोई भी लाइन तो आपने दिखाने है वो आपके पास से Tangent हुगा A line draw the ends of the radius and perpendicular to it is a tangent to a circle तो इसने क्या बता है एक line खिची गई तो दा end of radius आपके पास यह center है यह radius radius का जो end point आपके पास इससे एक line खिची गई है ठीक है और आपने यह पूर करके दिखाना है और यह दे रखा है कि यह line इसके उपर यह perpendicular दे रखा है तो आपने दिखाना है कि जो A-B line है वो आपके पास Tangent होगा at the point A P के उपर Tangent तो given यह होगा आपके पास पूर आपने क्या करके दिखाना है A-B at Tangent होगा at any point P फिर वह construction हम लेके चलते हैं क्यों कोई भी point ले लिया A-B line के उपर O-Q को मिला है जो कि इस circle को R point पर है खाटती है अब O-B-A-B के perpendicular भी दे रखा है इसने O-P perpendicular to A-B दे रखा है इसका मतलब O-P फिर वही O-P-A-B के perpendicular है तो O-P short distance हो गई O-P short distance हो गई तो O-P O के उसे चोटा होगा तो O-P O के उसे चोटा होगा इसका मतलब क्यों आपके पास circle से बार होगा Thus every point on the A-B other than P lies outside the circle क्याता है इस A-B line के उपर कोई भी point लेंगे वो circle से बार होगा P को छोड़ कर तो P point ही circle के उपर होगा और जो point circle के उपर है वो उस point से और कोई line खीचे गई है तो वो आपके पास क्या बोली जाती हमेशे है tangent बोली जाती है इसलिए A-B आपके पास tangent की line होगी और वो tangent होगा at point P के उप तो ये आपके पास 8.1 exercise complete होगई है और ये दोनों थोरं important है भाई खास्तों पर जो पहले वाड़े थोरं थी वो important है आपने करनी है फिर भी कोई problem आए तो पूछ लेना दो thank you